चलो भाई, सो गुड आफ्टरनून बच्चों, कैसे हो सब लोग? एकदम ठीक हो, फिट हो? तो आओ चलो क्वेश्चंस कर लेते हैं एक बार फिर से। evolution पार्ट करना है ना हमें, evolution पार्ट करना है, तो आ जाओ सारे बच्चे, जल्दी से आ जाओ और चीज़ों को वहीं से स्टार्ट करेंगे जहाँ छोड़ा था, ठीक है ना? वहीं से प्रॉपर स्टार्ट करेंगे जहाँ से हम लोगों ने इसको छोड़ा हुआ था, ठीक है? Done done done. चलो भाई सब लोग आ गए, एक बार मैं भी क्रॉस चेक कर लूँ। हाँ जी, सारे बच्चे आ गए। हम्म, ठीक ठीक ठीक, परफेक्ट। चलो शुरू करें। हाँ भाई, कौन कौन आ गया ज़रा अटेंडेंस बता दो, कौन कौन आ गया? वंशिका आ गई है, ओके ओके। तो कहानियाँ स्टार्ट करते हैं और अच्छे से पढ़ते हैं चीज़ों को ना, अच्छे से पढ़ते हैं। और कौन बच्चा आ गया है, और कौन कौन से बच्चे आ गए हैं? ओके, तीन बच्चे हैं, वंशिका है, ओके, और भी और भी बच्चे आ जाओ जल्दी से सारे, फिर चीज़ों को स्टार्ट करेंगे, फिर चीज़ों को स्टार्ट करेंगे। चलो वंडरफुल, है ना? चलो कौन कौन है ज़रा प्रेजेंट लगा दो, फिर आगे की बात करेंगे। प्रेजेंट कौन कौन है ये मुझे बता दो, फिर आगे की बात करेंगे। जल्दी से बता दो प्रेजेंट कौन कौन से बच्चे, है ना, जल्दी से मुझे बता दो। ओके, अभिनव है, वंशिका, चलो काफ़ी बच्चे आ गए, वंडरफुल। तो चीज़ों को अपने तरीके से स्टार्ट करते हैं। आज शुरू क्या करना था, हालांकि हमें हमें प्रॉपरली क्या शुरू करना था, evolution. और evolution में भी वही सब छोटी छोटी चीज़ें जो हमें ऑलरेडी पता है, इसको एक बार रिवाइज करेंगे हम लोग पॉइंट वाइज, ठीक है। चलो भाई शुरू करते हैं। इसको किनारे लगा दिया और इसको थोड़ा सा बड़ा कर दिया, इतना कि हमें प्रॉपर दिखे, है ना। चलो इसको वन लिख रहा हूँ, इसको टू लिख रहा हूँ, three four, this is five, this is six, seven, eight. जल्दी से बताएंगे, जल्दी से स्टार्ट करो बच्चों, है ना, जल्दी से स्टार्ट करो चीज़ों को, है ना। चलो बताओ, शुरू करते हैं। तो वन क्या है सारे बच्चे? चलो भाई शुरू करो, शुरू करो, शुरू करो। वन क्या है, टू क्या है, थ्री क्या है? ओके, तो one is what, of course बिल्कुल ठीक है, evolution. टू क्या है? Evolutionary biology.
Evolutionary biology, right. Three क्या है? थ्री बिल्कुल ठीक है, बिग बैंग थियरी, ठीक है। थ्री क्या है? बिग बैंग थियरी, बिल्कुल क्लियर। फोर्थ क्या है? फोर्थ बताना। Fourth is what? No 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 no, universe बच्चा फोर पॉइंट फाइव कहां से आ गई? ये तो अर्थ बनी। अभिनव गलत क्यों कर रहा है? Twenty billion year ago. Abhinav क्यों गड़बड़ कर रहा है बेटे? ट्वेंटी बिलियन ईयर एगो है ना? समझ गया? समझ गया कि नहीं समझा Abhinav? Question number five, earth was formed by कितने साल पहले? अब यहां पर आप फोर पॉइंट फाइव लिख सकते हो, four point five billion year ago, है ना? ओके, नेक्स्ट बताओ, नेक्स्ट बताओ। There were no atmosphere on earth, early earth, जिसमें किसकी बात करें? वाटर वेपर, ठीक है, वाटर वेपर के अलावा और क्या था? मेथेन, है ना, मेथेन, सी ओ टू था, और क्या था सेवंथ में? अमोनिया, है ना, इसमें क्या हो गया? अमोनिया। याद रखेंगे इस चीज को प्रॉपर, ठीक है। अच्छे क्वेश्चंस हैं, है ना, दिमाग लगाएंगे। Okay, U V rays from the sun broke up water into H two और ये यूवी रेज की हेल्प से, और ऑक्सीजन कंबाइंड विथ किसके साथ में? तो अमोनिया के साथ में, एन एच थ्री और मेथेन के साथ में, to form water, C O two etcetera, right. अगली बात, ozone layer was formed as it cooled the water vapour fell as rain to form ocean. And important cheese, life पहली बार कब अपीयर हुई? नाइन्थ का आंसर दे दो, मजा आ जाएगा। नाइन्थ का आंसर दे दोगे तो मजा आ जाएगा। फोर बिलियन ईयर एगो, क्या वर्ड यूज किया? फोर बिलियन ईयर एगो। बात समझ पा रहे हैं? ठीक है, डन। टेंथ बताना, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ, दिमाग लगाओ भाई।
थोड़ा सा दिमाग, ज़्यादा नहीं, थोड़ा तो दिमाग इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो थियरी ऑफ स्पॉन्टेनियस जनरेशन, क्या स्पॉन्टेनियस जनरेशन है ना? Okay, question number eleven, question number eleven. अच्छा सिंपल, किसने इसको डिस्प्रूव कर दिया था फाइनली? तो लुइस पॉस्चर की बात करें क्या? लुइस पॉस्चर, किसकी बात कर ली? लुइस पॉस्चर, है ना? बिल्कुल क्लियर, डन है, right? Louis Pasteur demonstrated that life come only from pre-existing life and disproved this theory, right? Done हो गई। नेक्स्ट थियरी की बात कर रहे हैं, सेकंड, है ना, सेकंड। तो ये क्या है? बायोजेनेसिस, थ्योरी ऑफ बायोजेनेसिस। यहाँ थर्टीन, यहाँ फोर्टीन। जल्दी बताएंगे बाकी के क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से बताएंगे। तो biogenesis proposed by Francesco Redi, Spallanzani and Louis Pasteur state that life originated from pre-existing life, right? बिल्कुल क्लियर। कॉस्मिक थियरी की बात कर रहे हैं, and cosmic theory is what? Theory of panspermia. Theory of what? Panspermia. Very simple, very important, very simple and very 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 important. ठीक है, फोर्टीन्थ का आंसर क्या आप बोलेंगे? थियरी ऑफ what? जब उन्होंने बोला कि लाइफ जो बनी है वो supernatural power that is God, उससे बनी है, तो it is called as क्या? Theory of special creation. Theory of what? Special creation. बहुत ही सिंपल। ठीक है बच्चों, फिफ्थ थियरी की बात कर रहा हूं। फिफ्थ, हालांकि काफी सिंपल क्वेश्चन है, दिमाग लगेगा बस, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा दिमाग लगेगा, है ना। तो फिफ्टींथ यहाँ पर, sixteenth, seventeenth, eighteenth and nineteenth.
है ना। This is twenty, twenty one, twenty two. जल्दी से बताओगे, जल्दी के इनके इनके आंसर्स बताओगे, जल्दी से जल्दी बच्चों, जल्दी से। हाँ जी, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे क्योंकि क्वेश्चंस अच्छे बन रहे हैं। तो फिफ्टींथ का आंसर क्या हो गया बच्चों? Theory of chemical evolution. Theory of chemical evolution, it was proposed by, किसने प्रपोज किया? तो ये सबको पता है, ओपेरिन एंड हेल्डेन ना, Oparin and Haldane. It state that first form of life was originated from non-living, inorganic and क्या organic molecules such as methane, N H three, ammonia, H two O, sugar, protein, nucleic acid, that is. तो यहाँ पर वर्ड क्या यूज किया? ए बायोजेनेसिस पहले आया अकॉर्डिंग टू this theory. क्या क्या वर्ड यूज कर रहे हैं, है ना, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे यहाँ पर ए बायोजेनेसिस, और नाइनटीन्थ में क्या, बायोजेनेसिस बाद में, बायोजेनेसिस बाद में, ओके। और ये मिलर के साथ में कौन थे, सबको पता है, उरे। हेरोल्ड की बात कर रहे हैं तो हेरोल्ड उरे, हेरोल्ड उरे। और स्टैनले, पूरा नाम क्या था? स्टैनले मिलर। क्या नाम है? Stanley Miller. बात याद रखेंगे, बिल्कुल क्लियर। इनफैक्ट तुम्हें ये डायग्राम भी रटना पड़ेगा कि यहाँ पर जो टेम्परेचर था that is what eight hundred degree Celsius, और ये रेशियो है ना मेथेन, अमोनिया, वाटर एंड है ना हाइड्रोजन गैस की बात कर लें। ट्वेंटी टू के बाद बच्चों twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven. बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं, बहुत बेहतरीन क्वेश्चंस हैं, ठीक है। कहानियों को थोड़ा बहुत दिख रहा है, समझ में आ रही बातें। तो ट्वेंटी थ्री बताना मुझे इसी में, ट्वेंटी थ्री। तो ट्वेंटी थ्री में बच्चों आंसर क्या जाएगा, सीधा सीधा सा मीथेन लगा दो। ट्वेंटी फोर में क्या? Ammonia, H two O, water है ना, और हाइड्रोजन तो है ही है, हाइड्रोजन गैस तो ऑलरेडी है, बिल्कुल ठीक है ना, बिल्कुल clear. Twenty six, temperature is what? Eight hundred degree Celsius. Temperature कितना होगा? एट हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, ठीक, done. First non cellular form of life originated कितने साल पहले? नॉन सेलुलर थ्री बिलियन, क्या वर्ड यूज किया? थ्री बिलियन ईयर एगो, ठीक है। ओके, अगली बात, अगली बात बहुत ध्यान से ना, अगली बात को समझेंगे बहुत क्लियर फॉर्म में, ठीक है। ट्वेंटी सेवन डन, चलो अगली बात कर रहे हैं। Twenty eight, twenty nine, this would be thirty, thirty one, thirty two. जल्दी से बताएंगे, जल्दी से आंसर बताएंगे सारे बच्चे। ट्वेंटी एट क्या होगा बच्चों? Twenty eight would be what? That is palaeontology. क्या? पैलेंटोलॉजी। ओके चलो ट्वेंटी नाइन क्या हो गया? ये क्या है? फॉसिल, फॉसिल, ठीक है, डन है। चलो अगली बात, सिग्निफिकेंस ऑफ फॉसिल्स की जब मैं बात करूं तो स्टडी ऑफ, है ना, यहां पर सीधी सी बात फाइलोजेनी है ना, ये यहां पर थर्टी में क्या हो गया? फाइलोजेनी। दो ग्रुप्स के बीच में आर्कियोप्टेरिक्स क्या है? कनेक्टिंग लिंक है। क्या है? उसी तरह टू स्टडी अबाउट डैश, तो ये थर्टी टू की बात कर रहे हैं, थर्टी टू Extinct animal, क्या वर्ड यूज किया? एक्सटिंक्ट एनिमल, एक्सटिंक्ट एनिमल, ठीक है, डन। थर्टी थ्री बताना बच्चों, जियोग्राफिकल पीरियड, क्या वर्ड यूज किया? Geographical period by analysis of fossil in different form. Thirty four, sedimentary rock layer, ठीक है ना, क्या वर्ड यूज किया? सेडिमेंट्री रॉक लेयर, बिल्कुल क्लियर। थर्टी फोर तक के दबाते हैं, डन। थर्टी फाइव बच्चों, थर्टी फाइव की बात करें, मॉर्फोलॉजिकल एंड एनाटॉमिकल एविडेंस है ना, यहाँ पर मॉर्फोलॉजिकल एंड एनाटॉमिकल एविडेंस की बात करें तो इसमें हमारे पास होमोलॉगस ऑर्गन की बात आती है, और होमोलॉगस में जब भी हम बात कर लें, यहाँ पर भी क्या फिट करेंगे, सीधा सीधा सा, यहाँ पर भी थर्टी फाइव में क्या आ जाएगा, होमोलॉगस ऑर्गन, बिल्कुल ठीक है ना, वंडरफुल, बहुत बढ़िया। थर्टी फाइव के बाद की बात करते हैं, it would be what, thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine, forty, forty one, है ना, बातें समझ में आ रही हैं, बहुत बढ़िया। तो थर्टी सिक्स से स्टार्ट करो भाई, थर्टी सिक्स से स्टार्ट करो, क्या है थर्टी सिक्स का answer? Thirty six would be homology, क्या वर्ड यूज किया? होमोलॉगी। थर्टी सेवन बताना, थर्टी सेवन ह्यूमन हैंड साथ में किसका फ्लिपर, तो फ्लिपर किसका है? वेल का है, वेल, ठीक है। थर्टी एट की बात कर रहे हैं तो बैट के विंग्स की बात कर रहे हैं, बैट के विंग्स की बात कर रहे हैं और चीता के फुट की बात कर रहे हैं, चीता के फुट की बात कर रहे हैं, समझ गए? अच्छा, these four limbs have different function but similar anatomical structure such as bone, है ना, human radius, ulna, carpal, metacarpal, सब कुछ सब में सेम है। अच्छा मुझे बताना, ब्रेन के साथ में वर्टिब्रेट्स का और ऐसा कौन सा पार्ट है जो होमोलॉजी में बोला जाता है? तो थर्टी नाइन का आंसर देंगे बच्चों, थर्टी नाइन।
हाँ जी, थर्टी नाइन का आंसर जल्दी से बताओ। वेरी सिंपल, हालांकि बहुत ही सिंपल है। तो थर्टी नाइन में क्या हो गया? तो it is heart. Yes, heart, very good Vanshika, heart बच्चों, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। होमोलॉजी इन प्लांट्स की जब मैं बात करूं तो थॉर्न ऑफ किसका? बोगनविलिया। और टेंड्रल ऑफ what? Cucurbita. क्या? Tendril of what? Cucurbits. ये वर्ड याद रखेंगे, बिल्कुल clear, easy. The origin of homologous organ is due to is due to divergent evolution की बात करें, क्या वर्ड यूज किया? Divergent evolution. Done है। The origin of homologous organ is due to what? Divergent evolution, बिल्कुल क्लियर। अच्छा, it is evolution by which related species become क्या हो जाती हैं? Less similar. क्या? Less similar. ऐसे छोटे छोटे वर्ड को आपको याद रखना पड़ेगा, ऐसे छोटे छोटे वर्ड्स को प्रॉपर याद रखना पड़ेगा। फोर्टी थ्री तक का आंसर कर दिया, तुम लोगों को समझ में आ रही बातें? येस और नो? सीधी सी बात, चीज़ें समझ में आ रही हैं। ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, मैं दोबारा बता रहा हूँ। और जितना इन चीज़ों को याद रखोगे तुम्हारे लिए उतना अच्छा है, उतना ही अच्छा है। समझ रहे हो मेरी बात? चलो, एनालॉगस फोर्टी थ्री तक तो हो गया। Forty four, forty five, forty six, forty seven, forty eight, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ और दिमाग लगाओ। हम्म तो फोर्टी फोर में आ गया आंसर क्या? एनालॉजी। क्या वर्ड यूज किया? एनालॉजी एक। और किस में किस में? तो wings of what? Forty five का आंसर दो भाई, चलो फोर्टी फाइव का आंसर दो बच्चों, बिल्कुल क्लियर फॉर्म में फोर्टी फाइव का आंसर देंगे सारे बच्चे। बहुत कॉमन क्वेश्चन है, बहुत कॉमन क्वेश्चन, ट्राई करो कि गलत बिल्कुल भी ना हो। दिमाग लगाएंगे, दिमाग लगाएंगे। फोर्टी फाइव का भी आंसर दो। फोर्टी फोर के तो आंसर आ गए, फोर्टी फाइव का आंसर चलो, तो it is wings of insect, good. Forty six का आंसर है ना, विंग्स ऑफ बर्ड्स किसका मॉडिफिकेशन है? Modified fore limbs.
Modified what? Four limbs. अच्छा, आईज ऑफ ऑक्टोपस सैंतालीस में, आई ऑफ ऑक्टोपस, ठीक है, एक। अच्छा, अगली बात, रेटिना किसमें? मैमल्स की बात कर रहे हैं, किसमें? मैमल्स। एक चीज याद रखेंगे, ठीक है, बिल्कुल क्लियर, ओके, बिल्कुल परफेक्ट, बढ़िया। अड़तालीस के बाद forty nine, fifty, fifty one, fifty two, fifty three, fifty four, fifty five, fifty six, fifty seven, fifty eight, fifty nine, sixty. चलो भाई शुरू करो, शुरू करो, शुरू करो। फ्लिफर ऑफ किसका किसका? Penguin and dolphin. Penguin, not whale बच्चे, पेंगुइन दे रखा है ना, पेंगुइन दे रखा है, पेंगुइन एंड डॉल्फिन। ये किसने आंसर दिया? गलत दिया तुमने। Penguin and dolphin, penguin and dolphin word को याद रखेंगे। स्वीट पोटैटो की बात कर रहे हैं। Sweet potato is modified root. और बात करें पोटैटो की, है ना, मॉडिफाइड रूट की बात कर लें, और पोटैटो is modified stem. ये वर्ड याद रखेंगे तिरेपन तक, बिल्कुल क्लियर। पोटैटो क्या है? एक तरह का मॉडिफाइड स्टेम, बिल्कुल क्लियर। यस और नो? किसी को कोई परेशानी अभी तक नहीं? Done done done. हाँ जी बच्चों, बिल्कुल डन है।
तुम्हें ये चीज़ें, ये तरीका कैसा लग रहा है अभिनव भाई? और मुझे ज़रा जल्दी से प्रेजेंट लगा दो, कौन कौन से बच्चे प्रेजेंट हैं ये भी मुझे जानना है, फिर आगे बढ़ते हैं। तब तक तुम आंसर देते रहो। मुझे जल्दी से प्रेजेंट लगा दो कितने बच्चे प्रेजेंट हैं, क्योंकि सिर्फ छः ही दिख रहे हैं मुझे, नहीं अभी दस दिख रहे हैं, सॉरी, है ना। तो जो जो बच्चे प्रेजेंट हैं मुझे बता दो क्लास के सारे बच्चे क्विक फॉर्म में, फिर आगे बढ़ेंगे। हाँ भाई जल्दी से जल्दी से मुझे प्रेजेंट लगा दो सारे बच्चों की क्विक फॉर्म में। अभिनव, यशराज, वंशिका, ओके, और कौन कौन है? अमन, गुड, और कौन कौन है जल्दी बता दो। योगेश, ओके गुड, अभी एकदम से सत्रह लाइव आ गए। अच्छा रेनू है, ठीक है, ओके डन है। और कौन कौन है, और कौन कौन बच्चे प्रेजेंट हैं ये बता दो। ये तो one two three four five six seven, सात ही बच्चों का दिख रहा है हिसाब, बाकी बच्चे कहाँ हैं? चलो कोई बात नहीं, पढ़ाई शुरू की जाए आगे की, है ना। हम्म चलो शुरू करते हैं कहानियों को, आगे बढ़ते हैं। चलो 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 चलो, बढ़िया, बहुत अच्छे। तो हम जहां थे उसी के और आगे बढ़ रहे हैं भाई, बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में, बिना किसी कंफ्यूजन के। या किसी को कोई कंफ्यूजन है तो मुझे बता देगा ना, कोई भी कंफ्यूजन होगी तो मुझे ज़रूर बताएगा, ठीक है, जिस बच्चे को भी कोई कंफ्यूजन होगी। ओके, तो it is fifty four का आंसर क्या हो जाएगा? ट्रैकीड्स ऑफ इंसेक्ट, बिल्कुल ठीक है। हम्म क्या हो गया, तुम गए। हम्म एक सेकंड बच्चों, है ना, ट्रैकिया ऑफ इंसेक्ट। और फिफ्टी फाइव में क्या हो गया? Lungs. Origin of analogous organ is due to, है ना, origin of analogous organ is due to, तो it is due to what? Convergent evolution, सबको पता है convergent evolution, very simple and very important, ठीक है। एक अच्छा दूसरी चीज important, very important, it is the evolution by which क्या, unrelated unrelated species become more क्या, become what, more के बाद क्या, सिमिलर, है ना, बिकम मोर, याद रखेंगे similar to survive, similar to survive, बिल्कुल क्लियर। चलो भाई फिफ्टी नाइन, सिक्सटी, यहां सिक्सटी वन लगा लेते हैं, यहां सिक्सटी टू। फिफ्टी नाइन में क्या हुआ, यहां लिख सकते हैं biogeographical evidence, bio geographical evidence, biogeographical evidence. बातें समझ में आ रही, बिल्कुल क्लियर है कहानियां, ओके। तो बातों को याद रखेंगे, बातों को सिंपल लैंग्वेज में याद रखेंगे, सिंपल लैंग्वेज में, ठीक है। तो सिक्सटी का आंसर क्या हो गया बच्चों? एडॉप्टिव रेडिएशन, ठीक है। सिक्सटी वन का डार्विन फिंचेस, डार्विन फिंचेस, ठीक है, डन, बिल्कुल क्लियर, डन है, डन है। Sixty one is what? Australian marsupials, Australian marsupials, बातें याद रखेंगे। Sixty three, sixty four, sixty five, sixty six, बहुत अच्छे। सिक्सटी थ्री कौन सा दूसरा मैमल कौन सा मिलता है जो प्लस जो है यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया में, that is Placental mammals, क्या वर्ड यूज किया? प्लासेंटल मैमल्स इन ऑस्ट्रेलिया, ये वर्ड याद रखेंगे। Placental mammals in what? Australia. Done. Next, when more than one adaptive radiation is appeared in an isolated geographical area, it result in, हाँ जी, convergent evolution. क्या वर्ड यूज किया? convergent evolution, बिल्कुल क्लियर। एग्जाम्पल में ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स, क्या? और सिक्सटी सिक्स का आंसर क्या हो गया? Placental mammals. Placental mammals. बातें बिल्कुल क्लियर समझ में आ रही हैं, हाँ या ना? बातें क्लियर हैं? Done done done. अच्छा, ये वाला तुमको इसका रिलेटेड याद रखना पड़ेगा ना, इसको प्रॉपर, ये पूरी टेबल याद रखनी पड़ेगी। इसकी स्क्रीनशॉट ले लो, चाहे इसकी स्क्रीनशॉट ले लो, इस टेबल की स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों, है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस टेबल से क्वेश्चंस आते ही आते हैं भाई। एंटीटर नम्बैट है, है ना, यहाँ स्पॉटेड कस्कस है, राइट, तो यहाँ बॉब कैट है, तो ऐसे करके याद करना पड़ेगा। यहाँ sixty seven, sixty eight, okay, जल्दी से दोनों बताओ, सिक्सटी सेवन और sixty eight. That is gene, sixty seven is what? Gene metabolism, और यहां पर क्या हो गया? मेटाबॉलिज्म। डन है, ठीक है, done done done. Sixty nine, seventy, seventy one, जल्दी से ये तीनों बताओ। सेवेंटी वन, ये तीनों बता दो, फिर आगे की बात हम लोग करेंगे। इजी क्वेश्चन, आसान क्वेश्चन, ट्राई करें। हम्म जल्दी से बताओ।
अर्नेस्ट हैकल, ठीक है, अर्नेस्ट हैकल की बात कर रहे हैं। और और दूसरा ऑल वर्टिब्री वर्टिब्री एम्ब्रियोज है ना डेवलप्ड, सेवेंटी की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर वेस्टिजियल गिल्स, वेस्टिजियल गिल्स, ठीक है, बिल्कुल क्लियर। ओके, सेवेंटी वन की बात करेंगे। कार्ल अर्नेस्ट वॉन बियर, याद आया? कार्ल अर्नेस्ट वॉन बियर, बातें समझ में आ रही? कार्ल अर्नेस्ट वॉन बियर, बिल्कुल क्लियर, डन है, डन डन डन। चलो भाई बहुत अच्छे। नेक्स्ट थिंग is what, ये हम बात कर रहे हैं सेवेंटी वन, सेवेंटी टू की बात करेंगे। Seventy two, seventy three, seventy four, seventy five. Seventy two is the process by which the organism that are best suited for their environment. तो सेवेंटी टू में क्या लिखेंगे? हाँ जी बच्चों, नेचुरल सिलेक्शन। सेवेंटी टू में क्या आएगा? नेचुरल सिलेक्शन। मेरी बात समझ गए? क्या आंसर आएगा? नेचुरल सिलेक्शन, बिल्कुल डन। सेवेंटी थ्री इंडस्ट्रियल मेलानिज्म की बात करें। इंग्लैंड में बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन there वर, हाँ जी, वाइट मॉथ कम थे या ज़्यादा थे? Yes, more white moth. और इसका साइंटिफिक नेम क्या था सबको पता है? बिस्टन बिटुलेरिया, है ना? बातें समझ में आ रही? Next, after industrialisation, that is seventy five की बात कर रहे हैं। कब हुआ था ये? नाइनटीन ट्वेंटी के बाद हुआ था। ये वर्ड याद रखेंगे ना, ईयर वाइज याद रखेंगे बच्चों, ये सब सब कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है, सब कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है। डन है, छोटी छोटी बातें। सेवेंटी फाइव हो गया, हाँ बस यहीं तक करेंगे, ज़्यादा नहीं। सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सेवन और सेवेंटी एट, इसके बाद वाली चीज़ें हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे। ये वाला पार्ट ना जो बायोलॉजिकल evolution वाला है, ये हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे।
ठीक है, फिल इन the blanks में इतने फिट किया था, जो कॉमन कॉमन सी चीजें मैंने सोचा तुमको याद हो जाएंगी इसी बहाने। ठीक है, सेवेंटी सिक्स का क्या आएगा बच्चे, बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन और आफ्टर। तो आफ्टर में क्या लिखा, they become dark, पढ़ लो पूरा प्रॉपर पढ़ लो, they become what, dark. ठीक है, अब सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन अच्छा क्वेश्चन, तो ये हर्बिसाइड्स आ जाएंगे ना बच्चों, हर्बिसाइड्स। ठीक है, डन। और हर्बिसाइड्स के बाद में यहां पर सेवेंटी एट में क्या आ जाएगा, this is this should be what, drugs, और उसके साथ में एटसेट्रा। तो कल जो हम लोग पढ़ने वाले हैं, ये समझ गए ना तुम यहां तक की बातें प्रॉपर। अच्छा, तो कल जो हम लोग प्रॉपर पढ़ने वाले हैं वो क्या है, थियरीज ऑफ क्या, प्रॉपर यहां से पढ़ेंगे हम लोग, है ना, यहां से प्रॉपर पढ़ेंगे हम लोग, proper theories of biological evolution की बात कर रहे हैं। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, और इसको एक बार अच्छे से पढ़ लेना क्योंकि दो चार ही पैराग्राफ मैंने सिर्फ वो किए हैं, तो बेटर है एक साथ ही कल शुरू करके इसको कल खत्म करेंगे, चैप्टर को प्रॉपर खत्म करेंगे। और I am hoping कि ठीक ठीक से तैयारी चल रही है। ये वाला मेथड तुमको कैसा लग रहा है बच्चों? ये वाला मेथड बोर तो नहीं हो गए ना, लास्ट तक पता चले लास्ट तक ढीले पड़ जाओ, जैसे आज ईशान कह रहा है सर मैं पढ़ नहीं आया, पढ़ कर नहीं आया, तो बोर तो नहीं हो जाओगे, ये बता दो मुझे, क्योंकि बोर होना ही नहीं है। बोर नहीं हो जाओगे जिस दिन, उस दिन नीट भूल जाना, सीधी सी बात बोल रहा हूँ। जिस दिन इसमें बोर हो गए इसका मतलब नीट भूल जाना, बहुत क्लियर बात बोल रहा हूँ। तो जितने ढंग से इसको करते जाओगे उतनी पॉसिबिलिटी तुम्हारे लिए अच्छी बनती जाएंगी। बस हर पॉइंट यहाँ से रिवाइज कर लो, और ये मैं तुमको वर्कशीट के फॉर्म में कभी दे भी दूंगा, don't worry. तो रिवाइज करते रहो, पढ़ते रहो और लगे रहो, ठीक है। ये तरीका कैसा लग रहा है जल्दी से बताओ भाई कमेंट बॉक्स में, फिर आगे की बात हम लोग कल करेंगे प्रॉपर, है ना। चलो फिर आज के लिए इतना ही रखते हैं और नेक्स्ट क्लास में फिर से मिलेंगे। चलो, है ना, कल है ना, कल की जो टाइमिंग है हमको पता ही है। बाय बाय बच्चों, बाय।